आशा करता हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है Siddhant Agnihotri, StudyGlows पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो ममता बनर्जी की अगर बात करते हैं तो इनकी पॉपुलैरिटी इंक्रीज होती जा रही है। ये मैं नहीं कह रहा हूँ, ये सर्वे कह रहा है। सीएम्स की रिपोर्ट आई है, चीफ मिनिस्टर की रिपोर्ट। तो बेसिकली योगी आदित्यनाथ की पॉपुलैरिटी घट रही है और ममता बनर्जी की पॉपुलैरिटी जो है वो बढ़ रही है, ठीक है ना। तो यहाँ पे साइको एनालिसिस टेस्ट जो है वो हो गया है संजय रॉय का, और जो तस्वीर सामने आ रही है वो बहुत ही चौंकाने वाली है। साइको एनालिसिस टेस्ट में जो रिपोर्ट्स अभी सामने आई है, सीबीआई ऑफिसर ने क्या बताया है, उसने बताया है कि एक पॉर्न एडिक्ट था। ये पॉर्न हमारी ज़िंदगी को बर्बाद कर देगा, हमारे समाज को बर्बाद कर देगा। तो इस एडिक्शन को हमको ख़त्म करना है। हम ये क्रांति आपके सामने लेकर आए हैं। 100 days challenge, 75 days challenge super success हुआ, लेकिन अब हम एक स्टेप ऊपर जाएंगे और कॉन्शियसनेस लेवल पे हमला करेंगे ताकि आप इस चीज़ से बिल्कुल ही निकल पाएँ और कंट्रोल कर पाएँ, अर्ज को कंट्रोल कर पाएँ। वरना बहुत लोग एडिक्टेड होते हैं, कोई 2 साल से, कोई 3 साल से, कोई 1 साल से, बड़ा मुश्किल होता है, दिक्कतें हैं। तो एडिक्शन ये अलग ही लेवल पे जाता है, लेकिन इसको कंट्रोल करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो सिर्फ और सिर्फ ये 500 रुपये का कोर्स है। चाहे तो आप 75 डेज और 100 डेज साथ में ले सकते हैं, हमने कॉम्बो भी बनाया है। शुरुआत के 500 स्टूडेंट्स के लिए चैलेंज कूपन कोड यूज़ करेंगे, आपको एक्स्ट्रा 30% ऑफ मिलेगा। इस बार ऐसी टेक्निक्स आपको बताएंगे, 3 लेवल्स हमने डिफाइन किए हुए हैं, आपकी लाइफ बदल जाएगी। संजय रॉय को ये समझिए कि वो एक पॉर्न एडिक्ट था, और यहाँ पे बताया गया है साइको एनालिसिस टेस्ट जब किया तो संजय रॉय आराम से सब बताता गया, इतना सा भी नहीं हिचका। ऑफिसर बता रहे हैं कि ये जानवर है, जानवर, इसका सलूक जानवरों जैसा था। इसने जो बताया जानवर, कोई इमोशन नहीं, जीरो इमोशन। इसने जो बताया ऐसे बताया जैसे कोई आम बात हो रही हो, कोई आम प्रक्रिया हो, और कोई remorse नहीं, कोई गिल्ट नहीं। एक साइड से बताना शुरू किया और बताता रहा, बताता रहा, कोई दिक्कत नहीं। ये बोला है नो remorse नो गिल्ट, और इसको अपने किए का कोई भी पछतावा नहीं है। क्यों नहीं है? हैबिचुअल ऑफेंडर था, इसकी आदत ही बन गई थी। इसको लग रहा था कि भाई ये कि जैसे हम लोग खाना खाते हैं, सबसे अच्छे से बात करते हैं, मिलते हैं, हम लोगों की ये प्रक्रिया है, मतलब एक तरीके से हमारा रूटीन है। इसका रूटीन यही था।
बात करना, मतलब बदतमीजी करना, छेड़ना, छेड़खानी। भाई कल मैंने आपको बताया था कि किस तरीके से संजय रॉय, ये बंदा जो है, ये कैसे इसका पूरा डेली रूटीन 8 अगस्त को कि दो बार रेड लाइट एरिया गया था अपने दोस्त के साथ और ये वापस आया, उसके बाद इसने ये काम किया और आराम से घर गया, सोया। जब पुलिस भी इसको पकड़ने आई तो तेज से बोला कि हाँ मुझे फांसी दे दो, जाओ, वैसे नहीं रिग्रेट में क्या दे दो फांसी, जाओ, इस तरीके से, और उसको पकड़ के ले गए। अब मेरे हिसाब से आपको क्या लगता है मुझे बताइएगा कमेंट बॉक्स में। मेरे हिसाब से इसको क्या अभी किस मुहूर्त का इंतजार किया जा रहा है, यही तो दिक्कत है ना, इतना लंबा खिंच रहा है। अरे फांसी दो इसे, तुरंत फांसी दो। एक तो ऐसा डिसीजन होना जो लगे कि हाँ डर फैलाए, डर बनाए लोगों में कि भाई अगर ऐसा कुछ करोगे तो गए, तुरंत फांसी दो इसको। जब इसने सब कबूल लिया है, सारे सबूत जो है इसके खिलाफ है, तो इसका अब किस चीज का वेट किया जा रहा है? सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई चल रही है, कपिल सिब्बल हंस दिए तो तुषार मेहता ने डांटा, और उसके बाद सुप्रीम कोर्ट ने भी अब, क्योंकि अब प्रिंसिपल का भी लाई डिटेक्टर टेस्ट होगा, बहुत लोगों का लाई डिटेक्टर टेस्ट होगा, लेकिन इसका जो साइको एनालिसिस टेस्ट हुआ है उसमें यही पता चला है कि ये राक्षस है, ये जानवर है, ये सीबीआई ऑफिसर बोल रहे हैं, और उसको कोई दिक्कत नहीं है। अगर मान लीजिए कि पकड़ा नहीं जाता या कुछ होता तो ये और ऐसी हरकतें करता और उसको तब भी कोई प्रॉब्लम नहीं होती। तो बस वही है कि ऐसे राक्षसों को हटाओ, फिर तुरंत फांसी दो, है ना, वेट नहीं करना चाहिए, तुरंत फांसी दीजिए, क्योंकि ऐसे लोगों की समाज में कोई ज़रूरत नहीं है। मैं तो कह रहा हूँ टॉर्चर करो इसको, जैसे क्योंकि फांसी से तो वही कहते हैं ना, मौत तो, तो, तो तुरंत मुक्ति है, तो इसको टॉर्चर करना चाहिए, लेकिन वो हमारे कानून में नहीं है। तो ये छोटी सी चीज़ मैंने सोचा आपके साथ शेयर करूं, क्योंकि जब मैंने ये देखा तो मुझे बहुत गुस्सा आया। आपको क्या लगता है मुझे कमेंट बॉक्स में बताइएगा। Thank you so much.